राजा और उनकी तीन बेटियों की कहानी आई ये सुनते हैं बहुत समय पहले एक राजा था जो खुद के बारे में सोचता था कि वह बहुत ही नेक सोच दयालू सोभाव और दरिया दिली है उसे लगता था कि वह इस्थतियों को सही से समझने हर बात पर्ण्याय करने और हर विशय में उचित विचार रखनी वाला र्यक्ति है राजा की तीन बेटियां थी एक दिन उसने अपनी बेटियों को बुला कर मेरे पास जो भी है वो सब तुम्हारा है कहा तुम तीनों को मुझसे ही जीवन मिला है मेरी इच्छा अनुसार ही तुम तीनों का भूत बर्तमान और भविस्थ बना हुआ है जो आगे भी ऐसे ही बना रहेगा मैं ही तुम तीनों का भाग बनाता हूं राजा की यह बात सुनकर उसकी दो बेटियों ने सांत मन से राजा की बात में हामी भर दी लेकिन तीसरी बेटी ने ऐसा नहीं किया उसने कहा नहीं मुझे तो नहीं लगता है कि आपके हाथों में मेरा भाग गया राजा यह सुनते ही गुस्ते में आ गया उसने अपनी तीसरी बेटी की कही बातों को एक चनोती के रूप में सुईकार किया उसने खुद को अपनी तीसरी बेटी के सामने सहीं सावित करने की ठान ली और उसे जेल में बंदी बना दिया इस बज़े से राजा की तीसरी बेटी कई सालों तक जेल में ही बंद रही राजा और उसकी वाकी की बेटियां राजसी जीवन जीते रहे राजा मने मन सोचता था कि यह मेरा ही हुकम है जो मेरी जित्ती बेटी जेल में कैद है लोगों को भी यही लगरहथ होगा कि राजा काही हुकुम है जो उसकी बेटी को ऐसा भाग़े मिला है उसकी प्रजा की लोग भी यही सोचते थे उन्हें लगता था कि राजा की तीसरी बेटी ने जरूर कोई गलत काही किया होगा तब उसे जेल में कैद करके रखा गया है बरना कोई भी पिता अपनी बेटी के साथ भला ऐसा क्यों ही करेगा राजा कभी कभी जेल में कैद अपनी तीसरी बेटी से मिलने के लिए जाता था उसकी बेटी बहुत कमजोर हो गई थी लेकिन अभी भी उसकी विचारों में कोई बदलाव नहीं आया था मगर राजा अपनी कमजोर होती बेटी की हालत और नहीं देख पा रहा था एक दिन उसने अपनी तीसरी बेटी से कहा इस तरह से तुम्हारा जिद करना मुझे बहुत गुस्ता दिला रहा दिलाता है अगर तुम इसी तरह मेरे आखों के सामने रहीं तो गुस्से से मैं न जाने क्या कर बठूँगा मैं तुम्हें मौत की सजा भी दे सकता हूँ लेकिन मैं एक अच्छे दिल का हूँ इसलिए मैंने सुचा है कि तुम अब मेरे राज के पास ही के एक जंगल वाली जमीन पर जानवरों के साथ रहोगी राजा ने आगी कहा उस जंगल में सिर्फ उन्हें लोगों को रखा जाता है जो मेरे आदेश का पालन नहीं करते तुमने भी अपनी जित की बज़े से मेरे बात नहीं माने इसलिए तुम भी अब वहां मौजूद लोगों के साथ अपना पूरा जीवन काटोगी इसके बाद तीश्य बेटी को उस जंगल की जमीन पर रखने के लिए भेग दिया गया वहां वह फल और सबजियां खाने और एक गुफा में रहने लगी उसके पास पीने के लिए ज़रने का पाने और ठंड से बचने के लिए सिर्फ सूरज की धूप का ही सहा रहा था वहां की खुली हवा में रहते हुए फल फूल खाते खाते जल्द ही पूरी तरह से स्वस्थ हो गई हो उसने वहां पर खेती करना भी शुरू कर दिया गुफा को उसने घर की तह सजा लिया था और खुशी खुशी वहां रहती थी एक दिन वहां एक भटकता हुआ रहागीर आ पहुचा उससे देखते ही देखते ताजा की तीसरी बेटी से प्रेम हो गया वो दोनों खुशी खुशी वही रहने लगे उस जंगल में उन दोनों की अलाबा और भी कई लोग रहते थे जिनकी मदस से उन्होंने उस जंगल को एक सहर के रूप में बदल दिया कुछी सालों में राजा की तीसरी बेटी और वो राहगे उस सहर के राजा रानी बन गए अब उनके सहर की चर्चा दूर दूर तक हुने लगी जैसे ही इसकी जानकारी राजा को मिली वो उस जंगल में सब कुछ देखने के लिए पहुँच गया जब वो उसने वहां की राजगत्दी पर अपनी बेटी को बैठे देखा और साथ में एक खुबसूरती वक्त को तो उसके होस उड़ गए राजा की बेटी ने अपने महल में अपने पिता का पूरे सम्मान के साथ स्वागत किया उसने अपने पिता से उसके बुरे बरताओ वहां फैसले के लिए कुछ भी नहीं कहा जैसे ही राजा वहां बैठा तो उसे एक आवाज सुनाई देने लगी जो कह रही थी कि हर इंसान स्वयम ही अपना भाग बनाता है कोई अन इंसान किसी और का भाग नहीं बना सकता इसके बाद राजा को सुयम ही अपनी गलती पर पश्तावा होने लगा और उसने अपनी सभी बेटियों को अपने भाग से आजाद कर दिया उसने अपनी तीनों बेटियों से कहा मले ही तुम तीनों का भाग मेरी हाथों में है लेकिन हर व्यक्ति खुद ही परस्थितियों की अनुशार अपना भाग अच्छावा बुरा बना सकता है कहानी से हमें क्या सीख मिलती है राजा और उसकी तेन बेटियों की कहानी हमें यह सीख देती है कि कोई भी व्यक्ति किसी का भाग बना या विगाड नहीं सकता हमारा भाग सोयम हमारी हाथों में ही होता है जिसे हम अपनी सूजबूज से बुरी परिश्थतियों में भी अच्छा बना सकते हैं